Hello students, welcome back to Organise Knowledge channel. और आज की इस वीडियो में बच्चों हम डिस्कस करेंगे worksheet number 15 for class 6 English subject की बच्चों ये वर्कशीट है जो कि आपके लिए 16 नवंबर 2020 के लिए शेड्यूल की गई है। और आज की वर्कशीट का जो टॉपिक है वो क्या है बच्चों, नाउन जेंडर। ठीक है, आज नाउन सभी बच्चे जानते हैं नाउन क्या होता है, तो नाउन में हम जेंडर के बारे में पढ़ेंगे। जेंडर में सभी बच्चे जानते हैं दैट क्या क्या होते हैं, male and female. Okay, male and female सभी बच्चे जानते हैं इस बारे में। तो मेल के लिए हम ही वर्ड यूज करते हैं, तो फीमेल के लिए हम शी का यूज करते हैं। So question first is match the he word in column 1 to she word in column 2. The first one has been done for you. तो आपको ये ही वर्ड गिवन है और कॉलम बी में बच्चों आपको she words given है। आपको कॉलम ए के ही वर्ड और कॉलम बी के she words को मैच करना है। यानी क्या है ये, ये जो, जो मेल और फीमेल ऑपोजिट हैं उनको आपको मैच करना है। जैसे देखिए फादर, उनका जो है she word क्या होगा, मदर। इसी तरह बच्चों बुल ही है तो इसका जो है बुल का शी क्या होगा, she word होगा काउ। बॉय का बताइए, बॉय का होगा गर्ल, काफी इजी है बच्चों। ब्रदर का होगा सिस्टर, ठीक है। अंकल का क्या होगा, अंकल का होगा आंट। मिस्टर, मिस्टर होता है मिस्ट्रेस। तो ये आपको अपनी कॉपी में ऐसे ही कॉलम ए एक तरफ कॉलम बी लिख के और आपको उसका आंसर उसके सामने ही लिख देना है। चलिए नेक्स्ट करते हैं हम question number 2। Look at the picture below and write the correct noun gender in the space provided. आपको यहाँ पर देखिए एक हेल्प बॉक्स गिवन है और यहाँ पर आपको कुछ पिक्चर्स भी गिवन है। आपको क्या करना है, इन हेल्प बॉक्स से इन पिक्चर्स के साथ आपको मैच करना है। जैसे देखिए फर्स्ट पिक्चर में बच्चों आपको क्या नजर आ रहा है, यहाँ पे आपको नजर आ रहा है कि यहाँ पर आप इसको किससे मैच करेंगे, आप मैच करेंगे ये grandfather and grandmother. So he जो वर्ड होगा यहाँ पे, ठीक है, वो क्या होगा, वो होगा बेटे ग्रैंडफादर एंड she word होगा ग्रैंड मदर। ठीक है, तो आप यहाँ पर, यहाँ पर हम लिख रहे हैं इसको नंबर 1। ओके, ये हम यहाँ पर लिखेंगे नंबर 1। तो बेटा आप जो है या ए लिख लीजिए, हाँ, यहाँ पर हमारा ए गिवन है तो ये जो है हो गया ए। ठीक है, ग्रैंडफादर यहाँ लिखेंगे, ग्रैंड मदर यहाँ लिख दीजिए। नेक्स्ट देखिए ये क्या है, ब्राइड ग्रूम एंड ब्राइड। तो बेटा ये हो गया आपका, ये वाला हो गया बी।
ये bride groom and bride. Next देखिए, सभी बच्चे जानते हैं lion and lioness. Okay, lion and lioness, तो ये क्या है? ये सी हो गया, ठीक है, ये हो जाएगा आपका सी। अब देखिए नेक्स्ट क्या है? King and queen, very good. King राजा और क्वीन कौन है? रानी, ठीक है बेटा। और ग्रैंडफादर दादा, ग्रैंड मदर दादी, ब्राइड ग्रूम दूल्हा, ब्राइड जो है वो क्या होगी? दुल्हन। और इसी तरह लायन शेर, लायनस शेरनी, ठीक है बेटा। तो किंग एंड क्वीन ये हो जाएगा आपका डी पार्ट का आंसर। तो यहाँ पे आप लिख देंगे किंग और यहाँ पे आप लिखेंगे क्वीन। ओके, क्वीन लिख दीजिए यहाँ पे, ये यहाँ से आप स्पेलिंग जो है यहाँ से देख के और यहाँ पे लिख दीजिए। अब हम करते हैं नेक्स्ट, देखिए the word gender helps to differentiate between male and female noun. So जो जेंडर वर्ड है वो, वो हमारी हेल्प करता है डिफ्रेंशिएट करने में। किस किस के बीच में डिफ्रेंशिएट करेंगे? Male and female. All the he words like, जो भी ही वर्ड्स हैं लाइक बॉयज है, मैन है, मेल है, ये सब किसको बिलोंग करते हैं? They belong to masculine gender. किसको बिलोंग करते हैं बेटा ये? ये बिलोंग करते हैं मैस्कुलिन जेंडर, ठीक है। इनको हम क्या बोलेंगे? इनको हम बोलेंगे मैस्कुलिन। और जो भी she words हैं लाइक गर्ल्स है, वुमेन है, औरत, फीमेल्स हैं, ये सब किसको बिलोंग करते हैं? They belong to feminine gender. इनको हम क्या बोलेंगे? इनको हम बोलेंगे फेमिनिन जेंडर, ठीक है। तो अभी आप इतना ही सीखेंगे कि मैस्कुलिन जेंडर क्या होते हैं, फेमिनिन जेंडर क्या होते हैं। ही वर्ड सारे मैस्कुलिन जेंडर बोलते हैं, जितने भी she words हैं, ओके, गर्ल्स है, वुमेन है, लायनस है, क्वीन है बेटा, आंट है, सिस्टर है, ये सब क्या होंगे? सी वर्ड्स होंगे जिनको हम फेमिनिन जेंडर कहेंगे। नाउ क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, write the feminine noun for the following masculine, masculine noun. आपको क्या करना है, ये मैस्कुलिन नाउन गिवन है, आपको फेमिनिन नाउन इनकी लिखनी है। You may take help of the noun used in the question above. आप हेल्प ले सकते हो, हमने जो ऊपर क्वेश्चन किए हैं उनकी हेल्प ले सकते हो, यानी हमने यहाँ पे भी सॉल्व किए, यहाँ पे भी हमने सॉल्व किए, तो इनकी हेल्प से हम इनको फिल करेंगे। अभी आप जो है साथ साथ अपनी कॉपी में लिखेंगे। तो देखिए फर्स्ट क्या है हमारा, फर्स्ट है फादर। तो सभी बच्चे जानते हैं फादर क्या है, फादर मैस्कुलिन है, तो फादर का फेमिनिन क्या होगा, फादर का फेमिनिन होगा मदर, ठीक है। तो बेटा आप साथ साथ अपनी कॉपी में इसको जो है करते रहिए। फादर का क्या होगा, मदर। बॉय का क्या होगा, बॉय का होगा गर्ल। बुल का क्या होगा, बुल का होगा काउ, ठीक है।
तो ये क्या है? मदर, गर्ल, काउ, ये है फेमिनिन जेंडर। और फादर, बॉय और बुल, ये क्या है? These are masculine gender. चलिए नेक्स्ट कर लेते हैं। लायन, लायन का क्या होगा? हमने देखिए अभी आपने ऊपर किया, यहाँ से भी आप बच्चे हेल्प ले सकते हैं। हमने देखिए अभी ये किया था, लायन का क्या होगा? लायनेस। ओके, तो यहाँ पे आप लिखेंगे लायन का क्या होगा? Lioness, L I O N E double S, lioness. King का ऊपर हमने किया, किंग का क्या होगा? क्वीन। ब्राइड ग्रूम का क्या होगा? ब्राइड ग्रूम का होगा ब्राइड। ओके, ब्राइड ग्रूम का क्या होगा? ब्राइड। अंकल का क्या होगा? अंकल का होगा आंट। ठीक है, ब्रदर का क्या होगा बच्चों? ब्रदर का होगा सिस्टर। एंड मिस्ट्रेस, मिस्टर का मिस्टर जो है वो मैस्कुलिन है एंड इसका हो जाएगा mistress, M I S T R E double S. ये किसका हो जाएगा? ये हो जाएगा मिस्टर का। ओके, तो ये थे बच्चों आपके जो है जेंडर के बारे में आपने आज सीखा कि मैस्कुलिन जेंडर कौन से हैं और फेमिनिन जेंडर कौन से हैं। सो आई होप बेटा आपको ये वर्कशीट क्लियर है। कोई भी अगर इसमें प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि आप बच्चों को हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। So thanks for watching, have a nice day.